हेलो दोस्तों, चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज बनाएंगे मसाला पनीर। मसाला पनीर बनाने के लिए मैंने कुछ पनीर लिया हुआ है, ये बड़े टुकड़ों में कट कर लिए। मैंने दो प्याज लिए हुए हैं, दो टमाटर इनको बड़े टुकड़ों में कट कर लिया। मैंने गैस के ऊपर कढ़ाई रख दी है, कुछ तेल डाल देते हैं। तेल गर्म हो चुका है। कुछ मैंने लहसुन की कलियां ली हुई, ये डाल देते हैं। एक अदरक का टुकड़ा लिया हुआ है, ये भी डाल देते हैं। मैंने दो हरी मिर्च ली हुई, ये बड़े टुकड़ों में कट कर ली, ये भी डाल देते हैं। प्याज को डाल देते हैं, टमाटर को भी डाल लेते हैं। आधी छोटी चम्मच नमक डाल लेते हैं। नमक को मिक्स कर लेते हैं। सभी चीज़ों को मैंने मिक्स कर लिया है। टमाटर प्याज को सॉफ्ट होने तक ढक्कन लगा के पका लेते हैं। पाँच मिनट हो चुके हैं, ढक्कन हटा के देखते हैं। टमाटर प्याज सॉफ्ट हो चुके हैं। गैस को बंद कर देते हैं। कुछ देर ठंडा होने के लिए रख देते हैं साइड में। टमाटर प्याज ठंडे हो चुके हैं। जार लिया हुआ है, इसके अंदर डाल लेते हैं। मैंने सभी चीज़ों को डाल लिया है, ग्राइंड कर लेते हैं। सभी चीज़ों को मैंने ग्राइंड कर लिया है। मैंने गैस के ऊपर फिर से कढ़ाई रख दी है। एक चम्मच घी डाल देते हैं। घी को गर्म कर लेते हैं। आधी छोटी चम्मच जीरा डाल देते हैं। एक तेज पत्ता डाल देते हैं। प्यूरी को डाल देते हैं। मिक्स कर लेते हैं। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। सभी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। मैंने सभी चीज़ों को मिक्स कर लिया है। तीन मिनट ढक्कन लगा के मसाले को पका लेते हैं। तीन मिनट हो चुकी है, ढक्कन हटा के देखते हैं। मसाला पक चुका है। एक चम्मच गरम मसाला डाल देते हैं। कुछ मैंने मलाई ली हुई है, ये भी डाल देते हैं। मिक्स कर लेते हैं। मैंने एक चम्मच मावा लिया हुआ है, ये भी डाल देते हैं। मावे को मिक्स कर लेते हैं। मैंने एक बाउल दूध का लिया हुआ है, ये भी डाल देते हैं। दूध को मिक्स कर लेते हैं। पनीर को डाल देते हैं।
मैंने पनीर को डाल दिया, मिक्स कर लेते हैं। पाँच मिनट ढक्कन लगा के पका लेते हैं। पाँच मिनट हो चुकी है, ढक्कन हटा के देखते हैं। मसाला पनीर बनके तैयार हो चुकी है। गैस को बंद कर देते हैं। कुछ मैंने कसूरी मेथी ली हुई है, ये डाल देते हैं। मेथी को मिक्स कर लेते हैं। सब्ज़ी को सर्व कर लेते हैं। इस सब्ज़ी को आप रोटी, पूरी, पराठे के साथ एंजॉय कर सकते हो। ये मसाला पनीर बनके तैयार हो चुकी है। इस तरीके से आप घर पर ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।